Hello friends, welcome to our YouTube channel Examanubhav. Friends, आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड की तरफ से काफी महत्वपूर्ण जानकारी आ रही है। 23 दिसंबर 2023 की ये विज्ञप्ति है और पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया है आयोग ने। यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर जाके इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं या हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है ऑफिशियल वेबसाइट का, इससे भी आप डायरेक्ट जा सकते हैं और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के भी प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे हम आपको डिटेल से सभी विषयों पे जानकारी देंगे, तो वीडियो को लाइक करके साझा कर दें। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूंगा कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड की तरफ से जो विज्ञापन जारी किया गया है, मैंने अपने पिछले वीडियो में ही बताया था कि जो वैकेंसी है यहाँ पे देख सकते हैं 2000 ग्रेड पे की जॉब होगी, बावन सौ से बीस हजार दो सौ रुपए पे बैंड होगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि वैकेंसी कितनी होंगी, तो साठ हजार दो सौ चौवालीस वैकेंसी है। अभी मैंने पिछला वीडियो बनाया साठ हजार दो सौ चालीस वैकेंसी का, उसमें मैंने अभी सभी विषयों पे बताया है कि कब वैकेंसी आएगी, एग्जाम कब हो सकता है, क्योंकि अभी जो वायरल हो रहा था 11 फरवरी को एग्जाम होगा या नहीं होगा, तो 11 फरवरी को तो डेफिनेट नहीं होगा, इस बात की मैं अभी से आपको बता दूं 11 फरवरी को नहीं होगा, मार्च के प्रथम सप्ताह में एग्जाम होने की संभावना है, उसको मैं आगे आपको बताऊंगा क्या तथ्य है, सभी विषयों पे बात करूंगा। यहाँ पे हम आपको बताते हैं ईडब्ल्यूएस के जो पद होंगे यहाँ पे 6024 होंगे और अनारक्षित के होंगे 24,102 पद और अन्य पिछड़ा वर्ग सोलह हजार दो सौ चौसठ पद होंगे। अनुसूचित जात जिसे एससी कहते हैं यहाँ पे बारह हजार छह सौ पचास होंगे, एसटी अनुसूचित जनजाति बारह सौ चार पद होंगे और ओबीसी सोलह हजार दो सौ चौसठ पद हैं। तो यहाँ पे टोटल पद हो जाते हैं साठ हजार दो सौ चौवालीस पद। अब यहाँ पे बात करें आरक्षी नागरिक पुलिस के पद पर भर्ती है तो पुरुष और महिला अभ्यर्थी जो पात्र होंगे उनके लिए क्या मानक रखा गया है। और हाँ, पहले इससे पहले मैं आपको बता दूं कि ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की जो तिथि है 27 दिसंबर से। देखिए, मैंने कहा था कि अभी जो मैंने पिछला वीडियो बनाया है उसमें मैंने साफ-साफ कहा था कि ये जो ऑफिशियल विज्ञप्ति जो आएगी वो आएगी 27 से 30 दिसंबर तक आने की प्रबल संभावना है। तो यहाँ पे देखिए 27 तारीख से ऑनलाइन चालू हो जाएगा आपका फॉर्म और 15 से 20 जनवरी मैंने बताया था लास्ट डेट, तो यहाँ पे 18 जनवरी रखी गई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 16 है, ठीक है। तो आपको टाइम ज्यादा नहीं दिया गया है, यानी इधर कह सकते हैं 4 दिन और टोटल 20 दिन। मैंने वहां पर कहा था कि 20 दिवस आपको दिया जाएगा फॉर्म भरने के लिए, तो यहाँ पे 20 दिवस ही दिया गया है। तो जो भी चीज बताऊंगा आपको एग्जैक्ट बताऊंगा। यहाँ पे आवेदन शुल्क मैंने आपको बताया था चार सौ रुपए, तो चार सौ रुपए ही है। और उसके बाद यहाँ पे मैंने वहां तक तो यह भी बता दिया था कि सिलेबस और डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे और सिलेबस सभी विषयों पे मैं आपको धीरे धीरे बताता हूँ और पिछले वीडियो में भी मैंने बता दिया था ये सभी जानकारी। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि नागरिक होना चाहिए भारत का, राष्ट्रीयता जो भी है, और यहाँ पे शैक्षिक जो अर्हता होती है भारत में विधि द्वारा स्थापित जो 10वीं या 12वीं कक्षा उत्तीर्ण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त जो इसके समकक्ष अर्हता होनी चाहिए, ये आवश्यक है। और यहाँ पे यह भी आपको बता दूं कि जो अधिमानी अर्हताएं हैं, यानी जो डिजायरेबल जो क्वालिफिकेशन है, यहाँ पे आपके पास जिसे प्रेफरेंस ऑर्डर में आपको वरीयता दी जाएगी, यहाँ पे डॉग सोसाइटी यानी आपके पास ओ लेवल स्तर का ज्ञान होना चाहिए और प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की अवधि की आपने सेवा दी हो, यानी जो ट्यूटोरियल आर्मी आपने दो वर्ष का यहाँ पे जॉब किया हो, तब भी आपको वेटेज दिया जाएगा नौकरी के लिए, और या आपके पास बी प्रमाण पत्र हो एनसीसी का, तो ये चीजें हो तो आपको काफी बेनिफिट मिल सकता है ज्वाइनिंग में। आयु की बात करें, काफी महत्वपूर्ण जानकारी है। यहाँ पे मैंने अभी ये भी बताया था क्योंकि काफी अभ्यर्थी कंफ्यूज थे कि हमारा आएगा कि नहीं आएगा, मैं डाल सकता हूँ कि नहीं डाल सकता हूँ, ओवर एज हूँ या नहीं हूँ। तो यहाँ पे 18 से 22 वर्ष के अभ्यर्थी इस फॉर्म को डाल, डाल सकते हैं, जो भी अनरिजर्व कैटेगरी के हैं और अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अनारक्षित कोटे से आते हैं। यहाँ पे हम आपको बता दें कि जो आयु की गणना होगी तो ये कब से होगी, यहाँ पे हिसाब सब दिया गया। अभ्यर्थी का जन्म 2 जुलाई 2001 से पूर्व तथा 1 जुलाई 2000 बाद का नहीं होना चाहिए, इसके बीच में आना चाहिए। अब यहाँ पे 1 जुलाई 2023 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो, ठीक, महिला के लिए है 1 जुलाई 2023 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और 25 वर्ष यानी महिलाओं के लिए 18 से 25 वर्ष की महिला इस फॉर्म को डाल सकती हैं। अभ्यर्थी का जन्म 2 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे से पूर्व तथा 1 जुलाई 2005 के बाद का नहीं होना चाहिए, ये चीज हो गई। तो यहाँ पे महिलाओं के लिए जो देखिए पहले अनरिजर्व कैटेगरी, ओबीसी और एससी एसटी, ठीक, तो ये जो है कैटेगरी के यहाँ से जो बिलोंग करते हैं ओबीसी एससी एसटी के कैंडिडेट हैं, तो यहाँ पे मैं बता दूं कि जो भी यह मेल कैंडिडेट हैं, ठीक, डिटेल से मैं इसलिए बता रहा हूँ, मेल कैंडिडेट हैं तो जिनकी आयु 22 साल है तो इसमें आप 5 जोड़ दें, ठीक है, 5 जोड़ दें, तो जो भी कैंडिडेट 27 साल के हैं वो इस फॉर्म को डाल सकते हैं मेल कैंडिडेट। और यदि जो भी फीमेल कैंडिडेट हैं, फीमेल कैंडिडेट हैं वो इस फॉर्म को 25 5 30, तो 30 वर्ष की महिलाएं जो भी हैं इस फॉर्म को डाल सकती हैं। इतनी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी, और यदि क्लियर हो रही हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बता दें, जो भी कंफ्यूजन हो वो आप पूछ सकते हैं मुझसे, या TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आप पूछ सकते हैं। TELEGRAM CHANNEL का लिंक मैंने दे दिया है, Examanubhav, क्या डालेंगे, Examanubhav, A N U B H A V, तो इसे आप चैनल को सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर आपको सभी प्रकार की जानकारी दी जाएगी। यहाँ पे आपको ये भी बता दूं कि परंतु अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ऐसे अन्य श्रेणियों के अभ्यर्थी केवल उत्तर प्रदेश के मूल निवासी होने चाहिए के लिए अधिकतम आयु की सीमा में छूट जो भी शासनादेश में निहित है उन्हीं के अनुसार आपको दिया जाएगा। मैंने बताया अभी आगे, अब अभी आगे भी आपको दिखा दूंगा। अब वैवाहिक स्थिति नियुक्ति के लिए ऐसे पुरुष अभ्यर्थी पात्र ना होगा जिसकी एक से अधिक पत्नियां होंगी जो भी जीवित हों, या ऐसी महिला अभ्यर्थी पात्र ना होगी जिसके यानी जिसने ऐसे पुरुष से विवाह किया हो जिसकी पूर्व से एक पत्नी जीवित हो। कहने का मतलब है कि एक से ज्यादा, चाहे महिला हो या पुरुष हो, एक से ज्यादा शादी ना किया हो, केवल एक ही, यानी कहने का मतलब एक पार्टनर होना चाहिए, मेल या फीमेल।
अब यहाँ पे आपको लिखित परीक्षा के संदर्भ में जो जानकारी दी थी, लिखित परीक्षा में तीन सौ अंक की होगी, दो घंटे यानी 120 मिनट दिए जाएंगे और चार विषय होंगे। चार विषय में आपको मैंने बताया था सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, संख्यात्मक मानसिक अभियोग्यता जिसे कहते हैं, मानसिक अभिरुचि, बुद्धि लब्धि जिसे कहते हैं रीजनिंग। तो इसमें आएगी मैथ। और ये जो कॉम्बिनेशन मैंने बताया था सैंतीस अड़तीस, ये सैंतीस अड़तीस का चलेगा, एक में पचहत्तर आएंगे और ये आएगा सैंतीस अड़तीस, ये प्रश्न आएंगे पचहत्तर इसमें आएगा, ठीक, दो पार्ट में होगा और यानी कि सेक्शन बटे होते हैं। तो टोटल प्रश्न होंगे 150, डेढ़ सौ प्रश्न होंगे। और यहाँ पे ऋणात्मक और एक क्वेश्चन दो अंक का होगा, ये आपको ध्यान रखना है। पॉइंट टू फाइव की जगह पे कहने का मतलब है कि जब एक नंबर का होता है तो point two five minus marking होती है और जब दो नंबर का है तो पॉइंट फाइव जीरो। तो ये चीज आपको समझना है, ठीक है। तो पॉइंट फाइव आपका मार्क्स कटेगा यदि कोई गलत क्वेश्चन टच करते हैं। अब यहाँ पे जो परीक्षा होगी ओ एम आर बेस्ड होगी और परीक्षा प्रणाली के अनुसार संपन्न कराई जाएगी। अब जो कह रहे थे कि ग्यारह फरवरी को परीक्षा क्यों नहीं होगी, यहाँ पे साफ साफ दिया गया है, लिखित परीक्षा एक से अधिक पालियों में अथवा एक से अधिक दिनांकों को विभिन्न पालियों में विभिन्न प्रश्न पत्रों के साथ संचालित कराए जाने की दशा में ऐसी परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त अंकों के प्रसामान्यीकरण, जिसे कहते हैं नॉर्मलाइजेशन, हेतु बोर्ड द्वारा प्रसामान्यीकरण यानी नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया का प्रकाशन भी दिया गया है। इसके बारे में दो हज़ार तेईस में सूचित किया गया आपको। तो इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि ग्यारह फरवरी को ये परीक्षा नहीं होगी। और ग्यारह फरवरी को एक परीक्षा और है आर ओ ए आर ओ, जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से प्रस्तावित है, तो उसे तो हटाएंगे नहीं, हटाएंगे ऐसे ही, ठीक है। तो ग्यारह फरवरी को आप दिमाग से हटा दें, यहाँ पे नहीं होगी। अब यहाँ पे आपको बता दूं सही प्रश्नों की संख्या लिखित परीक्षा के लिए विस्तृत प्रक्रिया का अवधारण बोर्ड द्वारा किया जाएगा और इसे यथासमय बोर्ड की वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा। और यहाँ पे आपको समय समय से ऑफिशियल वेबसाइट चेक करना है, यहाँ पे दिया गया है, ये देख सकते हैं U P P B P B dot G O V dot in पर उपलब्ध होगी सभी, यानी जो भी लिखित परीक्षा के संबंध में अभिलेख की समीक्षा, शारीरिक जो भी चीजें हैं, आपको कहीं नहीं भटकना है, किसी जालसाजी में नहीं फंसना है। जो भी जानकारी चाहिए ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जाके पूछ सकते हैं। और यदि थोड़ा बहुत मुझ पर विश्वास हो थोड़ा सा, तो मेरे चैनल पे आके आप देख सकते हैं, वहां पर भी आपको जेन्युइन जानकारी दी जाएगी, ठीक है। या टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी आपको दी जाएगी। इधर उधर बहकावे में मत आइएगा कि पैसे देके सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये जो आदमी इस जो मानसिक कीड़ा से गुजरेंगे, जिनकी बुद्धि में थोड़ा सा भी फितूर है, वो दिमाग से हटा दें, पढ़ेंगे तभी सिलेक्शन होगा, ठीक है। लिखित परीक्षा, अभिलेखों की समीक्षा, शारीरिक मानक परीक्षण, शारीरिक दक्षता परीक्षा की तिथियों का आपको समय से ऑफिशियल वेबसाइट पर अवलोकन करना होगा, या हमारे चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दे दी जाएगी सबसे पहले। और अभिलेखों की समीक्षा, क्योंकि विभाग से जो भी चीज़ होंगी हम आपको सबसे पहले बताएंगे। Document verification, physical standard test या डीवी या पीएसटी जो भी है उसके संबंध में आपको हमारे चैनल के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। इसलिए बार बार कह रहा हूँ, आप चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें।
हाइट की बात करें, काफ़ी कैंडिडेट हाइट से कंफ्यूज रहते हैं, तो यहाँ पे सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग अनुसूचित जाति के पुरुष अभ्यर्थियों के लिए जो हाइट है 168 सेंटीमीटर है, एक सौ अड़सठ। एक सौ अड़सठ पहले हाइट नाप लीजिएगा, हाइट एक सौ अड़सठ से कम है तो डेफिनेट बिल्कुल भी फॉर्म मत डालिएगा, परेशान होना हो तो डाल लीजिए, ठीक है। कि किस्मत, हाँ पॉइंट का अंतर हो तो कह नहीं सकता, मगर एक सौ सड़सठ है, हो सकता है हो जाए, तो एक बार किस्मत आप आजमा लीजिएगा, मगर ऐसा वो समय नहीं है कि हो जाए, ठीक है। जो मुझे पता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अनुसूचित जाति अनुसूचित जो यानी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए 160 सेंटीमीटर हाइट है। अब यहाँ पे सीना जो है 5 सेंटीमीटर फुलाव है और सामान्य ओबीसी के लिए 79 है और एसटी के लिए 77 है। 5 सेंटीमीटर फुला के आप समझ सकते हैं, उन्यासी से 5 सेंटीमीटर फुलाएंगे चौरासी हो जाएगा और यहाँ 77 से 5 फुलाएंगे तो बयासी हो जाएगा, यानी न्यूनतम 5 सेंटीमीटर सीना फुलाव होना ही चाहिए। महिला अभ्यर्थियों के लिए जो शारीरिक मानक निम्नत है, ये आपको बता दूं कि महिलाओं के लिए हाइट होनी चाहिए एक सौ बावन सेंटीमीटर और जो एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं महिला, उनके लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए। महिलाओं के लिए एक चीज है, जो वजन होता है न्यूनतम 40 किलो होना ही चाहिए, ये भी महिलाओं को ध्यान में रखना है। जो अंडर वेट है अपना केला वेला खा के, रनिंग करके, खजूर खा के अपना वेट गेन कर सकती हैं, तो समय लगेगा मगर हो जाएगा। अंडर वेट वालों में बहुत ज़्यादा समस्या होती है कि सब विषय में पास होके, दौड़ में पास होने के बाद जब अंडर वेट आदमी निकलता है तो बहुत दुख होता है। तो आपको ये चीज़ें आपके हाथ में है तो वेट गेन कर लें, 45 से 50 के बीच में आ जाए, 45 तो मिनिमम होना ही चाहिए महिलाओं का। शारीरिक दक्षता परीक्षा की बात करें तो पुरुषों के लिए यहाँ पे 4.8 किलोमीटर है और जो कि 25 मिनट दिया जाएगा। महिलाओं को 2.4 किलोमीटर 14 मिनट में पूरी करनी होगी, ये दौड़ है। और यहाँ पे चयन और अंतिम योग्यता सूची यहाँ पे आपकी जो रिटर्न होगा उसी के आधार पर तैयार की जाएगी। आरक्षण एवं आयु सीमा में जो छूट है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे 5 वर्ष की आप सोच सकते हैं, यहाँ पे कोटावार है, ठीक है। अधिकतम आयु सीमा छूट अनुसूचित जाति के लिए 5 वर्ष है और इसके बाद अनुसूचित जनजाति है 5 वर्ष, अन्य पिछड़ा वर्ग 5 वर्ष। तो ये देख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो यहाँ पे ये आयु की बारे में जो छूट दी गई है, भूतपूर्व सैनिक को यहाँ पे 3 वर्ष का छूट दिया गया है। और यहाँ पे उत्तर प्रदेश शासन के जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की नीति है वो ओवरऑल क्षैतिज आरक्षण ही लागू की गई है। यहाँ पे मुझे लगता है कि सभी विषयों पे मैंने आपको बता दिया है। और भी जानकारी चाहते हैं तो आप मुझसे TELEGRAM CHANNEL पे है, ग्रुप है हमारा, वहां पर आप डायरेक्ट मुझसे व्यक्तिगत मैसेज पूछ सकते हैं। ग्रुप में नहीं चाहते हैं तो पर्सनल मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ आप हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, इससे आपको बेनिफिट मिलने वाला है। और हाँ, अन्य पिछड़ा एक चीज़ और है, ये चीज़ आपको बहुत ध्यान रखने वाली बात है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जाति प्रमाण पत्र 1 अप्रैल 2023 या उसके बाद का, किंतु इस भर्ती हेतु निर्धारित आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है उसी तक होना चाहिए, यानी कि एक अप्रैल से एक अप्रैल 2023 से पहले का मत लगाइएगा, वरना आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। बहुत ही माइनर चीज़ें होती हैं ये जो आप ध्यान नहीं देते हैं, इसलिए कह रहा हूँ वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि एक एक चीज़ मैं बता रहा हूँ सभी विषयों को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि जहाँ जहाँ चीज़ें लास्ट में आती हैं सभी विषयों में तो आप क्वालिफाई हो जाते हैं, दौड़ हो जाती है, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है वहाँ पे समस्या आती है, तब आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, हो सकता है आपका आवेदन निरस्त कर दिया जाए। तो ये चीज़ें मत करिएगा। तो इसलिए कह रहा हूँ वीडियो को अंत तक देखें और डिटेल से देख लें, जो भी चीज़ें ना समझ में हमसे मैसेज करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके पास। और मैं तो यही कहूँगा तैयारी बेहतर कर लें। और ये है सिलेबस, यहाँ पे लिखित परीक्षा का समान यानी सामान्य ज्ञान है, जनरल नॉलेज है और समान हिंदी है, समान यानी इसे कहते हैं जो मेंटल एबिलिटी और न्यूमेरिकल एबिलिटी है। यहाँ पे ये तो रीजनिंग हो गई और ये है मैथ। तो ये है पूरा सिलेबस, इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसे देख के आप अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख लें जो 2018 में आई थी वैकेंसी, उसी के आधार पे सेम पेपर होगा, थोड़ा पैटर्न का मतलब कि लेवल अप डाउन हो सकता है, मगर क्वेश्चन सैंतीस अड़तीस ही होंगे। तो इसलिए कह रहा हूँ कि आप बेहतर कर लें अपनी तैयारी को। मौका ये मानिए पाँच साल बाद ही वैकेंसी आनी है अब सिपाही की, तो इसलिए साठ हज़ार दो सौ चालीस सबसे बड़ी भर्ती है। और मेरिट कट ऑफ क्या जाएगी वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, कितने क्वेश्चन करके आप सेफ हो सकते हैं। तो इसलिए कह रहा हूँ कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वीडियो को लाइक करके अब अवश्य साझा कर दें। Thanks for watching, जय हिंद।